हेलो फ्रेंट्स मेरा नाम है मुहन और आप देखरें स्पोर्स जगत चैनल अगर आप मेरे चैनल पर नहीं आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरा अगले आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके तो बात करते है है फ्रेंट्स फीफा वर्ल्ड कप की फीफा वर्ल्ड कप 2022 अर्जینटिना के लियोनल मैसी और फ्रांस के किलियान एमबापह इस फीफा वर्लकप के सबसे कामियाब किलाडियों में सामिल है फाइनल में दोनों की जंग काईफी दिल्च Hilf expl होगी फीफा वर्लकप का तावी मुकाबला रविवार को फ्रांस और आर्जेंटिना के वीच खेला जाएगा। इस मुकाबले में फैंस सबसे ज़्यादा किलियन एमबाफे और लियोनल मैसी की जंग देखने को वेकरार है। ये वर्ल्ड कप लियोनल मैसी का आखरी फीफा वर्ल्ड कप है। वहीं एमबापे के अंतराष्ट के केरियर की अभी सुरुवात भर है। मैसी ने साल 2006 में फीफा वर्ल कप में डेब्यू किया था। तब से अब तक उन्होंने 25 मुकाबले खेले हैं। वहीं एमबापे ने अपना डेब्यू मुकाबला 2018 में खेला था। मैसी ने फीफा वर्ल कप में गारा गोल दागे हैं। जबकि महज एक वर्ल कप पुराने एमबापे अब तक 9 गोल दाग चुके हैं। अपने लगबग दो दसक लंबे केरियर में लियोनल मैसी वर्ल कप का खिताब नहीं जीत पाए हैं। वहीं किलियन पिछले वर्ल कप में चैंपियन बने फ्रांस की टीम का हिस्था थे। लियोनल मैसी ने मैदान पर ज़्यादा समय बिताया है लेकिन उस लिहास से उनके गोल काफी कम है।